नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्रा, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कुंभ राशि का फरवरी 2024 का संपूर्ण राशिफल, कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वह आपके राशि पर किस प्रकार से प्रभाव करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला है, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपने जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का फरवरी 2024 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कुंभ राशि के बारे में। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि आपके राशि के व्यय भाव में बहुत सारे ग्रह हैं वो आ, आ, आने वाले हैं फरवरी के महीने में, जैसे कि रवि, मंगल, बुध और शुक्र, ये जो चार महत्वपूर्ण ग्रह है वो आपके व्यय भाव में आ रहे हैं। उसी प्रकार आपकी जो राशि है वो साढ़े साती में चल रही है। तो एक तरह से देखा जाए तो ये जो फरवरी का महीना है वो थोड़ा सा आपको स्ट्रेस दे के जा सकता है। तो ऐसे कौन सी बातें हैं जिस पर ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है, उसी के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि आपके राशि का जो स्वास्थ्य है, मानसिक या फिर शारीरिक, वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो स्वामी है शनि, जो कि आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है, उसी प्रकार आपके राशि का जो अष्टमेश है बुध, जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है दो तारीख के बाद यह आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और 21 तारीख के बाद यह जो बुध है यह बुध आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। तो इस महीने में सबसे महत्वपूर्ण बात आपको होगी वो होगा मानसिक तनाव। तो मानसिक तनाव से आपको थोड़ा बचना होगा। मुझे पता है कि आपकी जो राशि है वो साढ़े सात में चल रही है, पिछले एक डेढ़ साल से जो बातें हैं वो काफी ज्यादा स्ट्रेसफुल हो रही है, तो वही जो बात है वो इस महीने में थोड़ी सी ज्यादा हो सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जिसके वजह से आपके जीवन की पूरी दिशा ही बदल जाए, उस प्रकार के निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार अगर आपको कोई शारीरिक व्याधि है, अगर आपकी कोई बैक हिस्ट्री है, मेडिकल हिस्ट्री है, तो उस पर भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। उससे रिलेटेड कुछ सिम्टम्स आपको नजर आ सकते हैं, बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। उसी प्रकार अब हम चर्चा करेंगे कि आपका जो आर्थिक स्तर है, फाइनेंशियल स्टेटस है, वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि के लिए सबसे महत्वपूर्ण दो ग्रह होते हैं, बुध और गुरु, जो कि आपके फाइनेंस के बारे में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो दो ग्रह है वो आपके दो, पाँच, आठ, ग्यारह, ये जो महत्वपूर्ण आर्थिक स्थान है उससे ज्यादा रिलेट करते हैं। तो सबसे पहले गुरु के बारे में अगर देखा जाए तो ये जो गुरु ग्रह है, ये गुरु ग्रह आपके राशि के तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है और पिछले महीने ही ये मार्गस्थ हो चुका है। तो ये जो बात है आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभफलदायी साबित होगी, क्योंकि यदि भी शनि जो है वो आपके राशि में भ्रमण कर रहा है, आपकी राशि साढ़े साती में है या फिर व्यय भाव में काफी ज्यादा जो ग्रह है वो आ रहे हैं, लेकिन आपका जो पैसे का मामला है उससे रिलेटेड कोई बड़ी दिक्कत नहीं आएगी। मतलब आपकी जो भी इनकम है हर महीने में हर एक ही कोई व्यक्ति की इनकम होती है वो इनकम तो आपको मिलेगी। उसी प्रकार जो महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट जो हर महीने के होते हैं वो भी आपके हो जाएंगे, तो उससे रिलेटेड कोई बड़ी दिक्कतों का सामना आपको करना नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पर सिर्फ एक बात है कि करीबन चौदह तारीख के बाद, सत्रह तारीख के बाद का जो समय है उसमें जो रवि है वह आपके द्वितीय भाव में आने वाला है। तो यहाँ पर आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। आपके जो खर्चे हैं वो थोड़ा बढ़ सकते हैं, बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। इसी प्रकार आपके राशि का जो पंचमेश है बुध, जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक दो तारीख के बाद ये आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और इक्कीस तारीख के बाद यह जो बुध है वो आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। तो करीबन दो तारीख से लेकर बीस तारीख तक का जो समय है इसमें यह जो बुध है वो आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़ी रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर लॉन्ग टर्म में अगर आप कोई इन्वेस्ट करते हो तो इसके लिए कोई बड़ी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लेकिन शॉर्ट टर्म में अगर आप कोई इन्वेस्ट करते हो तो प्रॉब्लम में आप आ सकते हो। तो ध्यान रखिए, वैसे भी आपकी जो राशि है वो साढ़े सात में चल रही है, तो पैसे के मामले में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है तो थोड़ा सा इस पर अमल करना आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके राशि का जो अष्टमेश है वो भी बुध ही है, तो इन चीज़ों पर थोड़ा ईजी मनी के पीछे बिल्कुल भी नहीं जाना। कभी कभी होता क्या है कि हम थोड़ा रिस्क लेते हैं और रिस्क लेकर इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचते हैं, तो इन चीज़ों के पीछे बिल्कुल भी नहीं जाना। उसी प्रकार आपके राशि का जो लाभेश है गुरु, जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, काफ़ी अच्छी बात है, किसी भी प्रकार की दिक्कतों का सामना आपको करना नहीं पड़ेगा। उसी प्रकार आपने जो भी काम किया है तो उसके जो इनकम है वो आपको मिलती रहेगी। तो फाइनेंस के बारे में अगर देखा जाए तो अगर आप सीधे सीधे अगर जो बातें हैं आपकी जो आपकी जो प्लानिंग है वो रखते हो तो कोई बड़ी दिक्कत नहीं आएगी। किसी भी प्रकार के ऐसे रिस्क नहीं लेना जिसकी वजह से आप थोड़े से प्रॉब्लम में आ सकते हो। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो फाइनेंशियली कोई बड़ी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। इसी प्रकार आपका जो घर का सुख है उसके बारे में अगर सोचा जाए, फैमिली हैप्पीनेस जिसे हम कहते हैं, तो आपके राशि का जो चतुर्थेश है शुक्र, जो कि आपके राशि के लिए सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है, इसे हम राजयोगकारक ग्रह भी कहते हैं, क्योंकि यह आपका चतुर्थेश है, भाग्येश है, जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है। बारह तारीख के बाद यह आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। अब यहाँ पर घर का जो सुख है, घर के जो फैमिली मेंबर होंगे उनसे आपकी जो इंटरेक्शन होगी वो काफ़ी अच्छी होगी, लेकिन करीबन पंद्रह तारीख के बाद का जो समय है उसमें थोड़ा सा ध्यान देना होगा। हालांकि पंद्रह तारीख के बाद का समय है उसमें आपको घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, आपके जो फैमिली मेंबर्स है उनके साथ घूमना फिरना हो सकता है, या फिर तीर्थ स्थल जो होते हैं उसको विजिट करना, इस प्रकार की बातें भी हो सकती है। लेकिन घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर इंटरेक्शन थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ सकती है, तो थोड़ा सा इस पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो घर का जो मामला है तो करीबन पंद्रह तारीख के बाद का जो समय है थोड़े बहुत प्रॉब्लम आ सकते हैं। उसी प्रकार लव लाइफ के बारे में अगर कहा जाए, रिलेशनशिप के मामले में अगर कहा जाए तो जो बुध मैंने कहा कि दो तारीख से लेकर करीबन बीस तारीख तक का जो समय वो आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट आपका जो आ, आ, जो रिलेशनशिप है उस पर नहीं होगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा, ये बातें जान लीजिए। उसी प्रकार जो गर्भवती महिला है, मतलब कुंभ राशि की जो गर्भवती महिला है, उन्होंने खास करके इस महीने में स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन थोड़ा आ सकते हैं आपके बारे में भी और आपका जो गर्भ होगा उसके बारे में भी, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसी प्रकार जो विद्यार्थी वर्ग है उन्होंने भी खुद की जो पढ़ाई होगी उस पर ध्यान दीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात आपकी जो है वो साढ़े साती चल रही है, तो साढ़े साती में होता क्या है कि जो आप अनुमान लगाते हो उस प्रकार से बातें नहीं होती, पूरी तरह से अलग से होती है। तो जब भी हम पढ़ाई करते हैं तो सर्टन जो टॉपिक्स होते हैं उस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं और प्रत्यक्ष एग्जाम में जो बातें हैं वो पूरी उलटफेर हो जाती है, उस इसी को साढ़े साती भी कहते हैं। तो थोड़ा सा इन चीज़ों पर ध्यान देने ध्यान दीजिए, मतलब कॉन्फिडेंस में बिल्कुल भी नहीं जाना। जो बातें हैं वो पूरी तरह से आप तैयारी से करिए, ज़्यादा एफर्ट आपको इस महीने में देना होगा। उसी प्रकार विवाह सुख के बारे में अगर कहा जाए तो आपके राशि का जो सप्तमेश है रवि, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, दिनांक सत्रह तारीख के बाद ये आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। तो करीबन एक दो जो फर्स्ट वीक है, दो फर्स्ट जो दो वीक है इस महीने में, इसमें अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में खास करके ध्यान देना होगा। उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। करीबन बीस तारीख के बाद का जो समय है उसमें आप में और उनमें उनमें काफ़ी अच्छी इंटरेक्शन देखी जाएगी। तो जो वह बात ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि आप दोनों में जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार जो कुंभ राशि के व्यक्ति विवाह करना चाहते हैं उनके लिए ये जो समय है वो बहुत ही अच्छा है। कोई किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको देखी नहीं जाएगी। आपकी जो भी एक्सपेक्टेशन रहेंगी उस प्रकार से आपके जो रिश्ते हैं वो आ सकते हैं। तो काफ़ी चांसेस है आपकी शादी होने के या फिर एंगेजमेंट एंगेजमेंट होने के। तो जो गुरु का प्रभाव है आपके तृतीय भाव में वो आपके सप्तम भाव पर भी देखा जाएगा, जो कि बहुत अच्छी बात होगी। उसी प्रकार आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड अगर देखा जाए तो आपके राशि का जो कर्मेश है मंगल, जो कि आपके व्यय आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है, करीबन छह तारीख के बाद ये आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात, जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपके इंटरेक्शन में थोड़ा फर्क आ सकता है। आपको लग सकता है कि आपसे ज़्यादा काम लिया जा रहा है या फिर आपके काम का अप्रिसिएशन किया नहीं जा रहा है। तो एक यदि भी ऐसा हो या फिर प्रत्यक्ष रूप में भी ऐसा हो तो थोड़ा सा आपको let go करना होगा, क्योंकि आपकी जो राशि है वो साढ़े साती में चल रही है। कभी कभी ऐसा होता भी है कि थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, तो इसके चलते कोई बड़े निर्णय नहीं लेना आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड। उसी प्रकार किसी अन्य जो इनकम सोर्स है उसके पीछे भी नहीं जाना, आपकी जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। तो इनको इस इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए, फिर कुल मिला के देखा जाए तो आपको फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, सिर्फ आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में देख, देखना होगा, ये बातें ध्यान ध्यान में लेना आवश्यक है। उसी प्रकार रिलेशनशिप के मामले में भी जो बातें हैं वो थोड़ी से कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है। जैसे मैंने कहा कि व्यय भाव में बहुत सारे ग्रह हैं, तो थोड़ा सा आप स्ट्रेस में रहोगे, कॉन्फिडेंस में जाके कोई भी बात नहीं करना, क्योंकि राशि जो है वो साढ़े साती में चल रही है, एग्जैक्ट साढ़े साती में चल रही है। अब हम चर्चा करेंगे कि इस महीने के जो ग्रह योग है उसके जो परिणाम है वो आपको किस प्रकार से मिल सकते हैं। दिनांक दो तारीख को नेपच्यून और बुध का लाभ योग होने जा रहा है। बुध जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, उसके साथ आपके द्वितीय भाव का जो नेपच्यून है वो लाभ योग करने जा रहा है। तो पैसे के मामले में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। इसी मनी मिलने की संभावना भी इन दिनों में थोड़ी ज़्यादा बन रही है। इसी प्रकार दिनांक सात तारीख को मंगल और नेपच्यून का लाभ योग होने जा रहा है। उसी प्रकार हर्षल और शुक्र का भी लाभ योग होने जा रहा है। हर्षल जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, जो शुक्र आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का लाभ योग होने जा रहा है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही शुभ फलदायी यह योग है। जैसे मैंने कहा कि जो शुक्र ग्रह है वह यह आपका चतुर्थेश है, आपका भाग्येश है और इस वजह से ये राजयोग कारक ग्रह है और वो हर्षल के त्रिकोण योग में है। तो आपके, आपको कुछ अच्छे अचानक लाभ मिलने की संभावना, अनएक्सपेक्टेड लाभ मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको कुछ अच्छी मदद मिल सकती है, कुछ अच्छी सलाह मिल सकती है। तो लाभ के बारे में, प्रत्यक्ष लाभ के बारे में ये जो दिन है, मतलब सात तारीख के, ये छः सात आठ, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ फलदायी साबित हो गए। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकते हैं, घूमना फिरना भी ज़्यादा हो सकता है। इसी प्रकार दिनांक आठ तारीख को रवि और हर्षल का केंद्र योग होने जा रहा है। हर्षल जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, जो रवि आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा, दोनों का केंद्र योग होने जा रहा है। अब ये जो केंद्र योग है थोड़ा सा महत्वपूर्ण है। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के रिलेटेड छोटी मोटी प्रॉब्लम, कॉम्प्लिकेशन उभर कर सामने आ सकते हैं और ये जो आठ नौ दस तारीख है वो थोड़े बहुत स्ट्रेस में आपके जा सकते हैं। इसी प्रकार दिनांक तेरह तारीख को नेपच्यून और शुक्र का लाभ योग होने जा रहा है। नेपच्यून जो कि आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है, जो शुक्र आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा, दोनों का लाभ योग होने जा रहा है। इन दिनों में आपका थोड़ा सा घूमना फिरना हो, हो सकता है या फिर धार्मिक स्थल होता है उस पर वहां पर जाना, या फिर इस प्रकार की जो बातें हैं स्पिरिचुअलिटी के बारे में वो हो सकती है, आपके मन में इस प्रकार के विचार है वो ज्यादा आ सकते हैं। इसी प्रकार दिनांक सत्रह तारीख को बुध और हर्षल का केंद्र योग होने जा रहा है। बुध जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, जो हर्षल आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का केंद्र योग होने जा रहा है। डॉक्यूमेंटेशन रिलेटेड किसी भी प्रकार के कोई भी काम इन दिनों में नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चुक सकता है, प्रोमिसेस, कमिटमेंट, कमिटमेंट वाली बातें या फिर छोटी मोटी बातों को लेकर अगर विवादों में आप इन दिनों में फंस सकते हो। बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसी प्रकार दिनांक बाईस तारीख को मंगल और शुक्र की युति होने जा रही है आपके व्यय भाव में। अब ये जो युति है प्रायः यह युति शुभ फलदायी होती है, लेकिन व्यय भाव में होने के कारण स्ट्रेस ज्यादा आ सकता है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो थोड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन इन दिनों में ज्यादा आ सकता है। खास करके जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड ऐसी कोई बात हो सकती है जिससे वजह से आपका मन जो है वो विचलित हो सकता है। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, इस चीज़ ये जो बातें हैं वो ध्यान में लेना आवश्यक है। इसी प्रकार दिनांक अट्ठाईस तारीख को रवि और शनि की युति होने जा रही है, काफी महत्वपूर्ण है और आपके व्यय भाव में है। इस संपूर्ण महीने में ये जो युति है खास करके वो आपके लिए थोड़ा सा नेगेटिव एस्पेक्ट हो सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। इसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है इनके स्वास्थ्य के बारे में समस्याएं हैं वो काफी मात्रा में ज्यादा आ सकते हैं। मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो इस महीने में आप में और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें जो इंटरेक्शन है उनमें उसमें काफ़ी ज़्यादा फर्क आ सकता है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन जो है वो आ सकते हैं। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। आपका कोई भी गलत कदम बहुत बड़ी प्रॉब्लम आप में और आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके रिलेशनशिप में लेके आ सकता है, क्योंकि जो वही अब हमें रवि शनि की युति है, आपके राशि में जो रवि शनि की युति होने जा रही है वो कॉम्प्लिकेशंस लेके आ सकती है। स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसी प्रकार 29 तारीख को गुरु और बुध का लाभ योग होने जा रहा है। गुरु जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, जो बुध आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का लाभ योग होने जा रहा है। छोटे मोटे लाभ इन दिनों में आपको मिल सकते हैं। मैं छोटे मोटे बोल रहा हूँ क्योंकि जो लाभ योग है वो आपके व्यय और द्वितीय भाव में होने जा रहा है। इस प्रकार इस महीने की जो अमावस है वो आपके व्यय भाव में होने जा रही है दिनांक 9 तारीख को, और जो पूर्णिमा है वो 24 तारीख को होने जा रही है। व्यय भाव की जो अमावस है वो आपके लिए काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं, खास करके 8, 9, 10 इन तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, विवादों में बिल्कुल भी नहीं जाना, प्रोमिसेस कमिटमेंट इससे थोड़ा सा दूर रहना आवश्यक है। खास करके पूर्णिमा के दिन भी इस चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। 24 फरवरी को पूर्णिमा होने जा रही है। तो दोस्तों ये था कुंभ राशि का फरवरी 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको यह राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।